हेलो एवरीवन, सो आज का हमारा टॉपिक है Gauss theorem, राइट। तो लास्ट टॉपिक में हमने पढ़ा था electric flux phi E A cos theta, या इरेगुलर शेप के लिए हमने पढ़ा था ई डॉट डी एस या E D S cos theta. But Gauss आया और गॉस ने एक अलग बताया कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स आप किससे निकालते हो, ई ए कोस थीटा, लेकिन ये इलेक्ट्रिक फ्लक्स अगर क्लोज सरफेस है, पहली कंडीशन क्लोज सरफेस, तो ये दूसरे तरीके से भी निकल सकता है। उसने कहा जो आपने फ्लक्स निकाला क्यू को किससे मल्टीप्लाई कर दो, वन बाय एप्सिलॉन नॉट टाइम से, परमिटिविटी, ये फ्लक्स हो जाएगा। यानी कि क्या बन गया, Q by epsilon naught times, कि आपने जो फ्लक्स निकाला, आपने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली, एरिया निकाला, एंगल निकाला, नो नीड, क्लोज सरफेस दो और मेरे को चार्ज बताओ, और चार्ज को किससे डिवाइड कर दूंगा, सीधा एप्सिलॉन नॉट से, या मल्टीप्लाई कर दूंगा वन बाय एप्सिलॉन नॉट टाइम से। तो गॉस ने अपनी थ्योरम दी और ये Gauss theorem थी। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, तो according to Gauss theorem the total electric flux, total electric flux over a closed surface, बिल्कुल Gauss theorem क्लोज सरफेस के लिए एप्लीकेबल है, in vacuum is equal to 1 by epsilon naught times the total charge, the total charge enclosed by that surface, right? तो उसने यही कहा कि जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स है किसी क्लोज सरफेस में, यानी कि फाई ई डॉट डीएस, ये मैंने इंटीग्रेशन के ऊपर ये साइन ये लगा रखा सर्कल का, इसका मतलब है क्लोज्ड इंटीग्रल कि सरफेस क्लोज होना चाहिए, और वो क्या होगा, Q by epsilon naught times the total electric flux, ये आपने पहले लेक्चर में किया था, is equal to one by epsilon naught. Q को वन बाय एप्सिलॉन नॉट टाइम से मल्टीप्लाई करोगे तभी तो यही आएगा, तो वो इलेक्ट्रिक फ्लक्स है, ये Gauss theorem है। In vacuum is equal to 1 by epsilon naught times the total charge enclosed by that surface. लेकिन अगर हमारे पास, हम इसकी एप्लीकेशन भी करेंगे आगे, अगर कोई क्लोज सरफेस नहीं है तो अपनी तरफ से अज्यूम करेंगे और वो गॉसियन सरफेस कहलाएगा, और वो हाइपोथेटिकल नकली पाखंडी सरफेस होता है, टोटली नकली, राइट। अब इसका प्रूफ करते हैं।
ठीक है, हमने एक कंडक्टर, स्फेरिकल कंडक्टर कंसीडर किया। This is a spherical conductor, right. इस स्फेरिकल कंडक्टर के सेंटर पे एक चार्ज रख दिया Q, इसकी रेडियस है R, इसका एरिया वेक्टर इस पे परपेंडिकुलर, तो एक छोटा सा क्रॉस सेक्शन कंसीडर किया मैंने ds, और ds का एरिया वेक्टर इस पे परपेंडिकुलर। ये अब electric field, electric field lines की प्रॉपर्टी है, इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा सरफेस पे क्या रहती है, परपेंडिकुलर। ये इलेक्ट्रिक फील्ड, राइट। अगर मैं यहां से फ्लक्स निकालूं जो जनरली आपने निकाला है E डॉट ds, या फाई इज इक्वल टू क्या बन गया, E डॉट प्रोडक्ट को सोल्व करोगे E D S cos theta. But यहां पर एक condition, angle between E and DS is, वो आपको बिल्कुल दिखाई दे रहा होगा, ई और डीएस दोनों सेम डायरेक्शन में, एरिया वेक्टर भी परपेंडिकुलर, इलेक्ट्रिक फील्ड भी परपेंडिकुलर, क्या बना, zero. Then phi is equal to क्या है, E D S cos zero. तो फाई इज इक्वल टू क्या बन गया, ई डी एस। बिल्कुल सीधी सी बात। अब electric field on the surface, किसी भी कंडक्टर के कारण क्या बनेगा, ई का formula one by four pi epsilon naught charge upon R square. ये स्टार्टिंग वाले लेक्चर में मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड वाले में बताया था कि पॉइंट चार्ज के कारण। अब यहां पर phi is equal to E बाहर ले लिया, one by four pi epsilon naught Q by R square, integration किसका, डीएस का। और डीएस स्फीयर पे एक छोटा सा पार्ट कंसीडर किया है, जब हम इसका पूरा इंटीग्रेशन करेंगे, डीएस का मतलब पूरा एस, और इसका सरफेस एरिया क्या होता है, then phi is equal to one by four pi epsilon naught Q by R square ds, sphere का area four pi R square, four pi से फोर पाई, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, तो फाई इज इक्वल टू क्या बन गया, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट। बिल्कुल simple, otherwise vector form unit vector no need. Simple उसने ये बताया, ये रिजल्ट हमारे पास आया कि किसी भी सरफेस पे जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होता है वो क्या होता है, one by epsilon naught times the total charge enclosed by that surface, right. अब जैसे मेरे पास।
ये एक सरफेस है, यहां पर चार्ज है टू क्यू, ऐसे ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछ लेते हैं, थ्री क्यू, बाहर है minus four Q, what will be the flux, कितना होगा flux? Only applicable for close surface. तो क्लोज सरफेस में टोटल चार्ज, इसका कोई यूज नहीं। क्लोज सरफेस में टोटल चार्ज कितना है, टू क्यू और थ्री क्यू, कितना हो गया फाइव क्यू, किससे डिवाइड करना है, एप्सिलॉन नॉट टाइम से। कई बार क्वेश्चन आता है, एक बार सीबीएसई में भी आया था कि हमारे पास कोई क्लोज सरफेस है, उसके अंदर डाइपोल रखी है, दो डाइपोल, एक की डाइपोल मोमेंट P1 और एक की डाइपोल मोमेंट P2, और वो रखी गई है 60 डिग्री एंगल से। What will be the flux? बहुत सारे इसमें सोचेंगे कि, कि इसमें लगा दें ट्रायंगल लो, पैरेललोग्राम लो, फैक्टर एडिशन, रेक्टेंगुलर जो भी, लेकिन गॉस थ्योरम क्या कहती है कि जो टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स होगा क्लोज सरफेस में वो क्या होगा, one by epsilon one by epsilon naught times the total charge enclosed by that surface. और डाइपोल पे नेट चार्ज एक तरफ माइनस क्यू एक तरफ प्लस क्यू कितना होता है, जीरो। अरे कितनी भी डाइपोल तो नेट चार्ज क्या हो गया, zero, zero by epsilon naught क्या बन गया, जीरो। तो टोटल फ्लक्स क्या होता है, जीरो। किस पे, अगर हम डाइपोल किसी भी क्लोज सरफेस के अंदर रखते हैं, राइट। तो ये सरफेस कैसे है, गॉसियन सरफेस। एक और सिंपल सी बात, जैसे सपोज करो if radius of Gaussian surface is increased to twice, what will be effect, what will be effect on flux? Phi पे क्या फर्क पड़ेगा? चार्ज क्यू था तो फ्लक्स क्या बना, Q by epsilon naught times, बड़ा सरफेस बना दिया, चार्ज क्यू था वही, तो फ्लक्स क्या बना, Q by epsilon naught times. तो फ्लक्स टोटल डिपेंड करता है total charge enclosed by that surface, otherwise flux किसी पे भी डिपेंड नहीं करता, राइट। तो Gauss theorem is applicable only for closed surface. Close surface के अलावा गॉस थ्योरम किसी पे भी डिपेंड नहीं करती, राइट। तो ये हमारे पास गॉस थ्योरम है कि आपको केवल क्लोज सरफेस लेना है, अगर ना भी है तो आपको अपनी तरफ से कोई भी क्लोज सरफेस कंसीडर करना है, राइट। बड़ा आसान सा टॉपिक बन जाता है।
ठीक है, तो ये थी हमारे पास Gauss theorem. नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे इसकी एप्लीकेशन।